नमस्ते आपका स्वागत है हमारे चनल ग्रेमेटस के अंदर और हमारी यूट्यूब प्लेलिस्ट हाउ टूमेगा टेलिग्राम बॉट के एट्थ एपिसोड के अंदर हमारी इससे पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको सिखाय था कि आप टेलिग्राम बॉट को कैसे रोक हूँ है वह यहाँ पर प्लैट्फॉर्म है और मैं आपको बता दूगा कि यह पेड होस्टिंग भी आपको कैसे फ्री में मिल सकती है क्या तरीका या फिर कितने सस्ते प्राइस में आपको मिल सकती है तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए हम आपनी आज की कि cinema की सबस्क्राइब कर ले हुए हमारी video की description box में सबसे पहले तो आपको आपको यहां पे जरूध होगी तो उसके लिए अप इस वीदियो को देख सकते है कि holiness कैसे ले सकते है बहुत ही सस्ते में मैं आज आज ब्रोइ करने वाला इसको आपको अपने ब्राउजर के अंदर ओपन कर लेना है आप कोई भी रिपोजेटरी डिपलॉई का सकते हैं मैं बस आपको सिखा रहा हूं कि हिरोक के ऊपर कैसे करते हैं तो देखो यह हमारी रिपोजेटरी है इसके पहली फाइल है वो लाइसेंसे जो हमारे किसी काम के दूसरी फाइल, फाइल है, जो कि मैंने आपको पिछले ऐपिसोड के अंदर बता दिया था कि प्रोफाइल का क्या यूज़ होता है यही फाइल हिरोकू के अंदर यूज़ होती है जिससे डिट्रमाइन होता है कि आपकी जो बाुट है वो किस से स्टार्ट होगा, इसके ब वो फाइल है जो बॉट के अंदर यूज हो ही है इनका आपको ज्यादा यूज नहीं है क्योंकि हमें कोडिंग नहीं आती है यहां पर एक लास्ट फाइल आती है जो की है रिक्वार्मेंट्स टी एक्सटी ठीक है इस फाइल के अंदर मैं आपको अल्रेडी बता सकता हूँ इसके अंदर सारे वो पेकेजिस होते जो हमें जिनकी हमें जरूत होती है बॉट को चलाने के लिए एक यहां पर एक फाइल है एप.json अब इसका क्या यूज है देखो Heroku एक ऐसा जिसके ओपर अगर आपको फाइल हो इसको डिपलोई करना तो उसके ऊपर करने के लिए आपको यहां पर पहले से एक फाइल प्रॉर्मेट बनाना होगा उस platform के हिसाब से ताकि platform समझ पाए कि आप क्या बना रहे हैं तो उसी के लिए यहाँ पे एक file आपको बनानी पड़ती है इसकी documentary को पढ़के app.json कही repositories के अंदर यह file होती है किसी के अंदर यह नहीं होती है और होने और ना होने से क्या फरकाता है वो मैं आपको अभी वीडियो के अंदर सब कुछ आगे बताऊंगा तो सबसे पहले जब भी आप किसी repository को select करें तो उसकी आपको readme file को यहाँ पर पढ़ना होगा तो readme file को आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि यह bot क्या कर सकते हैं कि यह bot audio recognition या voice recognition कर सकता है उसके बाद यह क्या करेगा कि कोई audio file है उस audio file में से उसकी जो script है यानि कि text है उसको निकाल सकता है मतलब आपने audio में जो बोला है उसको वो text के अंदर convert कर सकता है यह user is bot का ठीक है यह इसके environmental variables है जो आपको fill करने होंगे इसके बाद bot deploy करने के लिए यहाँ पे इसने दो method दी हुए एक तो hiroku वाला जो मैं आपको बताने वाला हूँ एक दूसा local वाला जो मैंने आपको अपने पिछली वीडियो के अंदर बता दिया था यह इसके यह हैं और यहाँ पे developer है जिसको आप follow कर सकते हैं इनको और भी ऐसी शांदार projects के लिए GitHub के ऊपर सबसे पहले आपको क्या करना होगा इस repository को यहाँ पे start कर देना और उसके बाद इस GitHub repository को copy कर लेना अपने GitHub account के अंदर तो मैं यहाँ पे copy कर लेता हूँ तो चलिए आप इस bot को deploy करना start करते हैं तो एक तो easy method होता है bot को deploy करने का directly button से लेकिन अभी जो मैं button वाला method यूज करूँगा तो यहाँ पे कुछ error आए हिरोको की तरफ से कि यहाँ पे directly इस button से deploy नहीं हो रहा देखो यहाँ पे application error आए हिरोको की तरफ से error है यह वाला method बटन वाला इसमें सिर्फ public repositories ही आप deploy कर सकते हैं private को नहीं कर सकते हैं तो हम यहाँ पे private और public दौनों कर रहेंगे तो सबसे पहले आपका करना है create new app के ओपर click कर देना है हिरोको के app को नाम देना होगा जो भी आप अपने app को नाम देंगे और याद रखना कि यहाँ पे सिर्फ small letters का आपको यूज करना है और create app के ओपर click कर देना तो सबसे पहले तो आपका एक simple हिरोको app create हो जाएगा अब यहाँ पर deployment method में आप देखो हमें यहाँ पर github से deploy करना है तो connect to github के उपर click करना अब connect to github पर click कर देना तो आपके यहाँ पर authorization मांगेगा आप गिटव account से मैं इसको authorize कर दूँगा थाकि यह मेरे github account से connect हो जाए अब यह मेरे github account के अंदर connect हो चुका है gray matters के अंदर अब आपको यहाँ पर अपनी रेपो का नाम डालना होगा मैं किसी भी को यहाँ पर deploy कर पाऊँगा आपको बस यहाँ पर connect हो उपर click करना है connect होने बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले को छोड़ देना automatic deployment को हमें यहाँ पर main focus करना है आपको यहाँ पर अपनी branch select करने होगी तो इसके अंदर एग ही branch है जो main branch है जिसको हम यहाँ पर deploy करेंगे ठीक है आप मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था config file के बारे में आप इसमें देखोगे कि इसमें कोई भी config file नहीं है आप यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि main.py वाली जो file होती है वो main होती है आप यहाँ पर देखोगे इसके अंदर API idea hash यहाँ पर डाल सकते हैं आप चाहे तो directly यहाँ पर fill कर देना जैसे मैंने पिछली वीडियो में fill करवाया था locally run करने के लिए अगर आप यहाँ पर directly run कर दोगे और फिर यहाँ पर बस deploy branch के उपर click करोगे तो भी आपका bot start हो जाएगा लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा मेरे यहाँ पर आपको hero को वाले method से बताऊँगा जो कि अगर हम इस bot इस link के थ्रू deploy कर पाते तो काफी आसान होता लेकिन हम क्योंकि इस link के थ्रू deploy नहीं कर पा रहे हैं तो हम यहाँ पर difficult method यहाँ पर select कर रहे हैं तो बस मैं यहाँ पर क्या करूँगा deploy branch के उपर click कर दूँगा अब जो हमाँ होगा मेरी repository हाँ पर deploy होना start हो जाएगी अब जब मेरी repository हाँ पर deploy होगी तो आपको क्या होगा कि आपको इसके environmental variables रोगों के अंदर खुद add करने पड़ेंगे कौन-कौन से environmental variables जो आपको यहाँ पर दिये हुए environmental variables अगर मान लोग यह environmental variables आपको readme file के अंदर नहीं मिलते हैं तो आपको app.json.py वाली file है इसके अंदर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे देखो यहाँ पर api id api hash और model download url language code send as और bot token यह हमारे पांच variable है build up packs को आपको छोड़ देना है इन्हें आपको छेड़ने की ज़रत नहीं है बस हमें environmental variables को select करना है ENV के बाद bracket के अंदर जितनी भी चीज़ा आती है वो सारे आपको environmental variables है आप यहाँ लिखा हुआ है इसके बाद जो जितने भी हाँ पर last bracket तक आ रहे हो सारे हमारे environmental variables है तो मैं हाँ से environmental variables को copy कर लूँगा तो सबसे पहले हम copy करेंगे API ID को अब API ID वगएर के बारे में मैं आपको प्लेलिस में सब कुछ पहले ही बता तो आप यहाँ पर देखो कि हमारा बहुत यहाँ पर deploy हो चुका है इसके अंदर deployment में कोई error अभी तक नहीं आया है हम यहा पाले पार्ट को मैं हाँ पर skip कर दूँगा ताकि हमारे वीडियो का time बच सके अब यहाँ पर एक variable है model download url इसमें क्या है कि हम एक एक application एक cool का इस्तमाल कर रहे है अपनी जो voice है उसको text में convert करने के लिए तो उस ही कि आपको यहाँ पर download url रख करना होगा तो उसमें आप description में पढ़ सकते हैं कि language model का link आपको इस website के उपर मिल जाएगा तो आप इस website के उपर जाना मैं इसको यहाँ पर copy कर लेता हूँ और नए page में जब open करूंगो तो आपको यहाँ पर इसका download url मिल जाएगा तो यह यहाँ पर download url है इसको उपर click करके आप download कर सकते हैं तो जो इसका bot का developer है उसने यहाँ पर download url select किया हुआ है कि हम इसको deploy करेंगे जो कि medium size है आप size देख सेंगे जादा बड़ा size आपको select नहीं करना 2.4 काफी जादा हो जाएगा तो हम यहाँ पर medium size यानी 120 MP को यहाँ पर use करेंगे तो यहाँ पर जो इसने value के अंदर दिया हुआ है by default हम उसी को यहाँ पर use कर लेंगे copy करके आपको जो f.json file या फिर जो read भी होती है उसके अंदर यह सारी चीज़े बिल जाते हैं बस आपको उस शीज़े को यहाँ पर read करना होगा इसके बाद यहाँ पर एक variable है language code का अब यह language code भी आप read me के अंदर देख सकते हैं कि इस website पर जाना आप जैसे मैंने और वहाँ पर आपको जो language code यूज़ करना है आप उसको select कर सकते हैं तो हम यहाँ पर simply वही यूज़ करेंगे जो developer ने दिया है जो कि है English US की तो यहाँ प यहाँ पर इससे copy करके fill कर दिये अब इसको हमें फिर से deploy करना होगा या फिर deploy ना करने की जगह आपका क्या कर सकते हैं यहाँ पर resources के उपर आना आपको यहाँ पर मिलेगी resources में आप अपने bot को start कर सकते हैं हमें जो profile बनाई थी आप यहाँ पर दिख सकते हैं यह हमारी वही profile है जहां पर defined है इसको आपको यहाँ पर start करना है अब जाब आप इससे right side कर देंगे तो आपका bottom स्टार्ट हो जाएगा लेफ्ट करने ही तो महीं अपने यहां पर समझते कर देख है और है यहां pos pros चीज लिखरी है न आप बस उसको पढ़ लेना तो यहां पर आपको समझ में आ जाएगा कि किस चीज का एरर है most of the users को problem यहीं पर आती है देखो मैं आपको एक चीज सिखाता हूँ कि छेड़ खानी करना सीख लो आप जितना जाधा छेड़ खानी करोगे उतना जाधा सीख होगे मैंने भी यह सारी चीज़े खुद ऐसे ही सीखी है users जो है न छेड़ खानी करने से डरते हैं और जिसकी विज़े से वो सीख नहीं पाते हैं तो मैं तो एक कहता हूँ कि सीख लेना तो आप यहां पर देख सके हो हमारे हैं पर कोई भी एरर नहीं आया है यहां घिस करने करने के लिए कि हमारा बॉट यहां पर वर्क करता है या नी चलो आपकी इसमत यहां पर अच्छी है कि बॉट स्टार्ट में तो कोई एरर नहीं था लेकिन बॉट को यूज करने में आप एक एरर आ चुका है अब मैं इस एरर को आपको सॉल्व करना से कहूंगा कि यह आप किस तरह से सॉल पाइटन 3.11 हम यहां पर यूज कर रहे हैं जो कि ले टेस्त है ठीक है इसके बाद साइट पैकेज में आप तो देखो कि लास्ट में जाकर यह पहुंच रहा है पायरोग्राम कि था कि टैलिग्राम की लाइबरेरी है जिसको हम यूज़ करते हैं टेलिग्राम बॉट्स को क्रियेट करने के लिए यूज़ करने के लिए तो यहां पर यह हमारा जो एरर हुआ यह किस से रिलेट हुआ यह हमारा एरर रिलेटेड हुआ पाइरोग्राम से अब अगर आप requirements.txt फाइल में जाओगे तो आपको यहां पर मिलेगा कि यहां पर यहां पर जतने भी packages यहां पर दिये हुए है इन किसी भी packages करना specific जो version होता है वो यहां पर नहीं दिया हुआ है और versions update होते रहते हैं तो जैसे ही कोई नया update आता है तो ऐसा हो सकता है कि पुराने package के अंदर जो पुराने version के अंदर जो चीजे थी वो शायद update के अंदर remove हो जाए तो उसी के विज़ा से यह error आता है अब यह जो repository है वो है एक साल पुरानी developers ने काफी image टेक करिये कि उन्होंने specific way version mention नहीं करा है repositories के अंदर तो हम यहां पर इस file को edit करेंगे अब यहां पर एक चीज़ का ध्यान रखना कि telegram के pyrogram के अंदर दो major differences आये है दो major updates थे तो अभी तो latest चल रहा है यहां पर मैं is equal to is equal to डाल के यहां पर जो इससे पिछला वाला जो सबसे stable version था जो best suited है telegram bots के लिए जो हमेशा work करता है मैं उसको यहां पर fill करूंगा और देखोंगा कि तब मेरा bot यहां पर work करता है या फिर नहीं अभी जो pyrogram version चल रहा है वो है 2 उसको आप यहां पर यहां पर जाओगे तो आप search कर सकते हैं कि pyrogram का latest version ऐसे आप google करोगे ना तो google के आप गूगल पर भी सारी आपको चीज मिल जाएंगे देखो pyrogram को जो latest version चल रहा है वो 2 है लेकिन हमें करना है पुराना वाला use पुराना वाला use कौन सा है 1.4.16 यह most stable pyrogram version है जो इसको यूज किया जाता था तो हम इसको यहां पर use करेंगे 1.4.16 को अब repository के अंदर जब आपने कोई भी change कर रहा है github repository के अंदर तब आपको अपने bot को heroku के उपर फिर से deploy करना पड़ता है आप एक और चीज में आपको बताते था है जो मैं नहीं हापे एक miss कर दी थी कि आपको build up packs में देखना है यहां पर जो heroku है वो तो by default आएगा मदलब heroku python लेकिन यहां पर एक और अलग से build up pack है जो इस repository में use हो रहा है तो क्योंकि हमने यहां पर directly deploy किया है ap json की file से deploy नहीं करा है तो हमें यह जो build up pack है manually add करना पड़ेगा कहां पर add कर सकते हैं build up pack में आना add pack पर आना यह जो url copy कर रहा है इसको यहां पर save कर देना और यह आपको यहां पर add हो जाएगा add करने बात आप आप एक note देख सकते हैं कि आप इस bot को दोबारा जब deploy करोगे ना तब ही आपका changes apply होंगी ऐसे ही जब आपने github repository के अंदर changes करें तो जब उसे आप दोबारा deploy करोगे ना तब ही यहां पर work करेगा ठेकर मैंने आपको समझा दिया है कि error आपको कैसे समझना है और कैसे आपको build up packs वगरा add करने हैं build logs के अंदर भी आप अपने errors को पकड़ सकते हैं अगर कोई होता है तो अगर आपका error आएगा तो आपकी जो last में जो deployment है वो नहीं दिखाएगा cancel दिखादेगा या फिर failed दिखादेगा तो हमारे इसके अंदर कोई भी error नहीं आया है चेंजिस करने के बाद और हमारा bot successfully deploy हो चुका है अब हम दुबार यहां पर अपने logs को चेक करेंगे तो यहां पर तो कोई error नहीं है अभी तक bot को हम स्टार्ट करेंगे bot हमारा response कर रहा है नहीं करता है अब यह response नहीं करा दुबार देते स्टार्ट कमांड तो हमारे बॉट नहीं आपर response कर दिया अब मैं इस फाइल को दुबारा send करूंगा और देखते हैं कि हमें पिछला पिछला वार दुबारा आता है या फिर नहीं तो आप यहां पर देख सकते हैं हमारा वह error जो था वह यहां पर रिमूव हो चुका है इस तरह से मैंने आपको सिखा दिया कि आप कैसे अपने error को solve कर सकते हैं हमारा बहुत यहां पर बिल्कुल ठीक से वर्क कर सकता है कर रहा है और यहां पर आप अपने logs को भी देख सकते हैं लोग को आपको देखने की ज़रुत नहीं पड़ेगा अगर आपको बहुत ठीक से वर्क कर रहा है तो तो हम देखते हमारा बहुत यहां प अब मैंने आपको सिखा दिया आप अपने हेरोकू के उपर बॉट्स को कैसे डिप्लॉई का सकते हैं, कैसे एरर को देख सकते हैं, बस आपको लॉग फाइल के अंदर जाके लाइन बाइन रीड करना होगा, और आपको पता लग जाएगा कि आपका जो एरर हो किस चीज से रिलेटेड है, लोग बस इस चीज को नहीं करते हैं, जिसकी वज़ासे वो अपने एरर को खुद सॉल्व नहीं कर पाते हैं, सपोर्ट रूप क्यों नहीं जरुत परती हैं, अ आपको किसी की भी जूरत नहीं पड़ेगे, आप अपने सारे बाट्स को खुदी सॉल्व कर पाएंगे, सारी क्वेरीज को, हमारी आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें,